सर्वेभ्यः नमो नमः, नमस्कार। देखिए विद्यार्थियों, आपकी जो जिज्ञासा थी आने वाले एग्ज़ाम्स के विषय में, उन सभी जिज्ञासाओं का समाधान करते हुए, अनुमानों को लगाम देते हुए आरपीएससी ने आगामी भर्ती परीक्षाओं का एक कैलेंडर जारी कर दिया है। तो टेंटेटिव डेट दे दी गई है, अर्थात लगभग अनुमानित दे दिया गया है। विस्तृत जो डेट है वो शीघ्र ही जारी की जाएंगी। तो आरपीएससी के द्वारा school lecturer, Sanskrit education, school education दोनों का 2nd Grade, दोनों जो स्कूल एजुकेशन संस्कृत एजुकेशन के फॉर्म निकले हुए हैं या निकल चुके हैं, उन सभी का कैलेंडर जारी कर दिया गया है। इसमें सबसे पहले है ground water department screening test 2022। तो कुछ विद्यार्थियों ने जो ये फॉर्म भर रखा है, इसका एग्ज़ाम 1 और 2 अगस्त को आयोजित किया जाएगा। इसके अतिरिक्त agriculture research officer and assistant agriculture research officer screening test, agriculture department की एक वैकेंसी है, इसका एग्ज़ाम होगा 27 से और 30 अगस्त के बीच में। अब हमारी school lecturer की बात करें, जो स्कूल शिक्षा विभाग की वैकेंसी है, तो school lecturer जो कि नॉर्मल है, स्कूल शिक्षा की है, सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट की है, उसका एग्ज़ाम सबसे पहले जितनी भी हमारे पास शिक्षक भर्तियां हैं उनमें से सबसे पहले अक्टूबर के सेकेंड वीक से और फोर्थ वीक में होने की संभावना है। तो आप अक्टूबर मानकर अपनी तैयारी बिल्कुल प्रारंभ कर दीजिए, जहां पर भी आप हैं अब ज़ोर शोर से इसमें जुट जाइए। सबसे पहला जो एग्ज़ाम आपका होगा वो होगा school lecturer secondary education normal जो है वो वाला एग्ज़ाम। उसके बाद संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट के जो फॉर्म निकले हुए हैं school lecturer के, उसका एग्ज़ाम होगा नवंबर में, तो 13 से और 15 नवंबर के बीच इसका एग्ज़ाम होगा, इसकी परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। 2nd Grade की अगर बात करें तो जो नॉर्मल 2nd Grade है स्कूल एजुकेशन का, उसका एग्ज़ाम होगा 17 दिसंबर से 24 दिसंबर के बीच। अब कौन सा कब होगा, जीके का कब होगा, हिंदी संस्कृत का कब क्या होगा, इसका जो विस्तृत Time Table है वो बाद में जारी किया जाएगा। लेकिन अभी आप मानकर चलिए कि अगर आप 2nd Grade की तैयारी कर रहे हैं तो 17 दिसंबर से और 24 दिसंबर के बीच आपकी परीक्षाएं हो सकती हैं। और जो संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट के 2nd Grade के फॉर्म निकले हुए हैं उसका एग्ज़ाम जनवरी के सेकेंड वीक में 2023 में करवाया जाएगा। तो आरपीएससी ने आपकी सभी समस्याओं का समाधान कर दिया है। अगर आप कंफ्यूज थे कि पहले हम किसको पढ़ें, किसका सिलेबस करें, तो अब आप आराम से निश्चित कर सकते हैं, क्योंकि 1st grade और 2nd Grade के एग्ज़ाम के मध्य काफ़ी समय दिया गया है। तो अगर आप एलिजिबल हैं, आपने एमए कर रखी है, तो आप पहले 1st grade की तैयारी कर सकते हैं, उसके बाद आप अपना समय 2nd Grade को भी आराम से दे सकते हैं। तो ये आपके लिए खुशखबरी है, आपका रास्ता साफ कर दिया गया है आरपीएससी के द्वारा। तो अग्रिम भविष्य की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जिस भी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं उसमें भली भांति जुट जाइए, क्योंकि अब समय बिल्कुल भी नहीं बचा है। आप हमसे पहले से जुड़े हुए नहीं हैं और अगर आप संस्कृत विषय से किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, first grade, second grade, school education, Sanskrit education, तो इन सभी से संबंधित वीडियोस आपको चैनल पर मिलेंगे। आप Saral Sanskrit Sugam Sanskrit चैनल की मदद से संस्कृत भाषा की संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं। तो अगर आप संस्कृत भाषा से हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को अवश्य ही प्रेस कर दीजिए, जिससे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।